नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DAN Law में। आज बहुत ही आसान शब्दों में हम समझेंगे Article 39A। Article 39A क्या बात करता है। अगर Article 39A की बात करें तो 39A directive principles of state policy के अंदर आता है और 39A बात करता है equal justice and free legal aid. जाहिर सी बात है कि न्याय की अगर बात करें तो न्याय सबके लिए होना चाहिए, चाहे तो वो गरीब है अमीर है, इससे डिस्क्रिमिनेशन ना हो on the basis of their status और on the basis of their higher class और लोअर क्लास, जो भी कैटेगरी से वो बिलोंग करता है, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। ओके, सो Equal Justice होना चाहिए और free legal aid that means कि उसको कानूनी सहायता मिलना चाहिए। अगर वो इकोनॉमिकली वीकर है, उसके पास पैसे नहीं है अपने केस को लड़ने के लिए, तो उसको गवर्नमेंट की तरफ से उसको एक, अ, यानी कि लॉयर यानी कि एक लीगल प्रैक्टिशनर दिया जाए ताकि वो अपना केस को हैंडल कर सके। सो ये सुनिश्चित करेगी state. Okay, so Article 39A अगर बात करें इसको, इसके बारे में कहा गया every citizen of India regardless of their socio economic background is entitled to receive equal justice under Article thirty one, thirty nine A sorry of the Constitution of India. So the act also directs the state to provide suitable legislation for citizens who do not have access to legal aid. So the Constitution जो कि forty second Amendment Act 1976 था, इसमें एक एक्ट इंट्रोड्यूस किया गया, लेकिन ये तो हो गया बेयर एक्ट में जो कहा गया है। Article 39A का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और इसका स्कोप बहुत बड़ा है। Article 39 की अगर बात करें equal justice and free legal aid under Indian constitution में, so before nineteen sixty, nineteen seventy six, sorry, before 1976 की अगर बात करें, so before 1976 there was no concept of free legal aid. Okay, before 1976 से पहले यहाँ पर कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था लीगल एड का in India. So the Bombay Legal Aid Society जो कि पहला सोसाइटी था, अ, जो कि एक तरीके से free legal aid provide करती थी उस समय, कौन थी? Bombay Legal Aid Society था। Legal Aid Society जो कि पहला Legal Aid Society था जो कि एक तरीके से free, free legal aid provide करवाता था उसमें, जो कि poor litigants होते थे। poor litigants यानी कि जो वादी हैं वो गरीब हैं, उनके पास अपना केस लड़ने का पैसा नहीं है, वो बेचारे क्या करेंगे, उनको तो सालों भर जेल में रहना पड़ेगा। फिर अगर वो गलती किए भी नहीं होंगे तो उसके लिए भी जेल में वो रहेंगे। तो एक तरीके से ये कहीं ना कहीं वायलेशन था उनके लीगल राइट्स का। So it was the first time in year 1949 under the chairmanship of Justice P N Bhagwati a committee was set up and was called the Committee on Legal Aid and Legal Advice in Bombay. Okay, इसको लेकर एक कमेटी बना और उस कमेटी को क्या कहते हैं, उस कमेटी को कहा गया the Committee on Legal Aid and Legal Advice in Bombay. ये chairmanship था, किनका chairmanship के अंदर था ये? P N Bhagwati. Okay, As you know, जो नीडी लोग हैं, जिनके पास पैसे नहीं है कंट्री में, जो ऐसे गरीब लोग हैं, ऐसे poor litigants हैं जिनको अपना केस के लिए सालों तक इंतज़ार करना पड़ता था, क्योंकि उनके पास कोई लीगल प्रैक्टिशनर यानी कोई एडवोकेट नहीं होता था उनके पास, ओके, कि उनका मुकदमा को लड़ सके। सो अ committee जो कि ऐसा था, जो हेडेड था ये P N Bhagwati के द्वारा, जैसे कि बताया। So by the forty second amendment to the Indian Constitution, Article 39 was added. Article 39 जो ऐड किया गया वो फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 के अंदर ये हुआ था, equal justice and free legal aid ये जैसे दिया गया है। So free legal aid not only means free representation or helping the litigant who is economically backward. Okay, free legal aid is not कि वो केवल एक ही चीज़ का रिप्रेजेंटेशन करता है कि वो ऐसे लिटिगेंट जो कि इकोनॉमिकली बैकवर्ड है और डिसेबल है, मतलब डिसेबिलिटी इन लिटिगेटिंग है केस को लेकर कि उनके पास अवेयरनेस भी नहीं है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको गिरफ्तार कर लिया जाता है, उनके अगेंस्ट केसेज हैं, उनके पास वो इतने गरीब हैं, उन ना पढ़ इलिटरेट है, उनको कुछ पता ही नहीं है और उनको अंदर बंद कर दिया। तो ऐसे केस में क्या होता है कि उनके लीगल राइट की वायलेशन हो जाता है। सो, ऐसे पुअर पीपल जो हैं इनके लिए क्या किया गया, लीगल राइट्स प्रोवाइड किया गया सबसे पहले, और ये सिविल, क्रिमिनल और रेवेन्यू कोर्ट्स रिस्पेक्टिवली में इसको बिगिनिंग में 1972 के दौरान इसको लाया गया। लेटर ऑन अगर बात करें इसके और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड तो जैसे कि बताया कि ये एक तरीके से इंट्रोड्यूस किया गया 1976 में, और free legal aid जो था एक तरीके से अगर इसकी बात करें तो ये एक तरीके से कंडक्ट करता है, जैसे कि लोक अदालत के थ्रू इसको जो कि इंश्योर करता है लोक अदालत। जैसे आप जानते हैं लोक अदालत की अगर बात करें, लोक अदालत क्या इसमें काम करता है, लोक अदालत की अगर बात करें तो लोक अदालत ensure speedy and expeditious justice. Expeditious justice that means कि एक एक्सपीडिशियस यानी कि तेज़ी से जस्टिस प्रोवाइड करता है एक तरीके से लोक अदालत। और जो गरीब लोग हैं उनकी सुनवाई भी वहाँ पर होती है। जो ऐसे पुअर litigants हैं जिनके पास ना अपना कोई लीगल प्रैक्टिशनर है, उनके केस कई बार तीन महीने दो महीने के केस के लिए दो महीने का सज़ा वो खींच रहा है और वो सालों भर जेल में है उसके लिए। तो ऐसे भी बहुत सारे litigants हैं। सो ये मेन चीज़ है to help the people who can not afford to travel all the way of the court, because because There, there is a lot of expense, तो ऐसे में उनको बहुत लंबे समय से गुजरना पड़ता है। So when we talk about like India is a welfare state, जैसे पता है कि it is for the people और डेमोक्रेसी है। So India is welfare state and it is responsibility of the state to work towards the welfare of its people. So even if the idea of free legal aid and equal justice was enshrined in the constitution long back, but the reality was not actually that. अगर, अगर बात करें, एक केस है Husnaira Khatoon, uh, versus home secretary state of Bihar वाला जो केस है। सो फर्स्ट केस जो यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं ये केस है हुस्नैरा खातून, शॉर्टकट में लिख लीजिए, वर्सेस स्टेट ऑफ बिहार। इस केस में क्या था? In this case the fact were that a lot of men and women and children were put behind the bars for a long period of time and that were waiting for their trial to begin. अब बहुत सारे लोग थे जिनमें महिलाएँ थी, आ, कुछ पुरुष भी थे, बहुत सारे उसमें बच्चे थे जिनको जेल में डाल दिया गया और वो वेट कर रहे हैं कि हमारा कब समय आएगा कि इससे बाहर निकाला जाए। ओके, इसमें कई बार लाइक ऐसे ये छोटे-छोटे केस थे, लाइक ट्राइबल ऑफेंसेस, लाइक जिसको बोलते हैं माइनर ऑफेंसेस, वैसे ऑफेंसेस थे। So in which the punishment was like for some, उसके देखा जाए तो ये तीन महीने का पनिशमेंट के लिए उसको करीबन दो महीने तीन महीने का सज़ा होता है ऐसे केसेस में। उसके लिए उनको तीन साल दस साल तक, यानी तीन से दस सालों तक अंदर रखा गया। तो ये आगे जाकर कोर्ट इसको देखती है और कोर्ट ये कहती है कि इसको संज्ञान में लेता है कोर्ट, एंड द कोर्ट ये कहता है कि ये जो वायलेशन है Article 39A का, 39A को एक्नॉलेज में लेता है कोर्ट और बोलता है ये तो वायलेशन है, इसको जल्दी छोड़ो। So in this case the court in this case acknowledge that the importance of Article 39A, what is the importance of Article 39A, उसको समझाया कि ये तो एक तरीके से equal justice and free legal aid का वायलेशन है और इसका इम्पोर्टेंस क्या है पता ही नहीं है। And held that all of them should release with the immediate effect. Okay, सबको उसको छोड़ा गया। ये तो एक, एक केस था। दूसरा केस अगर बात करें यहाँ पर, so second case is Sheila Warse, Sheila Warse versus Union of India. So ये Sheila Warse versus Union of India की अगर बात करें, this was also discussed in the case of Sheila Warse. Like इसमें क्या था कि Sheila Warse who was a journalist, And activist for prisoners rights. Sheila Barse कौन थे इसमें, फैक्ट पे अगर जाए तो ये एक पत्रकार थी जो कि एक एक्टिविस्ट भी थी, जो कि एक तरीके से प्रिजनर्स राइट्स के लिए, जो जेल में कैदी होते हैं जिनका ना कोई है, पुअर litigants हैं, लाइक उनके पास कुछ है ही नहीं है, तो ऐसे लोगों के लिए लड़ती थी वो। और लाइक यहाँ पर उनके पास एक इन्फॉर्म, ऐसा इंफॉर्मेशन आया और इन्फॉर्म किया ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को दैट 15 वुमेन्स जो थी prisoners who were in Bombay Central Jail, you know 15 महिलाएँ थी जो कि बॉम्बे सेंट्रल जेल में थी, उनमें से 5 महिलाएँ जो थी एडमिटेड थी that they were assaulted by the police inside the lockup. 15 महिलाएँ थी, उनमें से 5 को बहुत बुरी तरह से असॉल्ट किया गया और मारा भी गया। सो, वो तो एक तरीके से जर्नलिस्ट ने इसको एज अ क्या किया, संज्ञान में लिया और उसको एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन डाल दिया। So in this writ petition जो Sheila Barse versus Union of India में writ petition and the reported file stated about the inadequacy of legal assistant assistance to these womens in the prison, कि इनको, इन महिलाओं को तो मतलब इतने गलत तरीके से असॉल्ट किया गया है और एक तरीके से लीगल असिस्टेंस भी प्रोवाइड नहीं किया गया है प्रिजन में। सो कोर्ट ने यहाँ पर यह कहा कि संज्ञान में लेते हुए जो कि पिटीशन डाला गया तो रिट इशू किया और कहा यहाँ पर कि रिट पिटीशन में रिपोर्ट किया गया, द कोर्ट इसमें हेल्ड किया कि there is a violation of article 39A, there is a violation of article 39A, okay, and gave certain guidelines regarding the same, which gave the duty of the state as well as the magistrate, okay, कि ये स्टेट की दायित्व बनती है, ड्यूटी बनती है, directive principles of state policy के अंदर है, इसको सुनिश्चित की जाए। और लीगल असिस्टेंट तो हमेशा सबको प्रोवाइड करना है, जो लीगल प्रैक्टिशनर जो आ, हर पुअर लिटिगेंट को प्रोवाइड करवाना है। So earlier the constitution was, uh, the on the law was discussed in the idea of a free legal aid, इसको डिस्कस किया गया। सो, यही सब चीज़ इसमें बताया गया था। और इसके बाद हमारे यहाँ द ये एक तरीके से लॉ लाया गया एक, जो कि लीगल सर्विसेज अथॉरिटीज़ एक्ट के नाम से जाना जाता है, लीगल सर्विसेज अथॉरिटी एक्ट्स 1987। ये अगर आपको जानना है तो जानकारी के लिए याद रख सकते हो, जिसमें डेलीगेशन किया गया, like responsibility and authority was mentioned and also the procedure for free legal aid was provided in this case, actually in this act, not in this case, okay, in this act. So ये इस एक्ट में हर चीज़ को बताया गया, इसका प्रोसीजर क्या है, हर चीज़ को बताया गया था। सो ये हो गया आर्टिकल 39A, I think ये कंप्लीट हो गया। Thank you so much.